दोस्तों, IPL 2025 के लिए चेन नई सुपर किंग्स यानि कि CSK ने किया नया कप्तान घोशित जी हाँ दोस्तों, अब रतुराज गायकवार नहीं, बलकि यह है खुंखार खिलाडी करता दिखेगा CSK की कप्तानी आखिरकार दोस्तों आप भी जानना चाहते हैं कौन है वर खुंखार खिलाडी? तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन प्रेस करना बिलकुल ना भूले दोस्तों जैसा की आप सभी को पता ही है, इस साल IPL 2025 के सीजन के लिए महा आउक्षन होने वाला है जिसमें सभी टीम अपने टीम में कई बड़े और अहम खिलाडियों को शामिल करना चाहेंगी तो वही दोस्तों, इन में से कई टीमों की नजर एक बड़िया कप्तान पर भी होने वाली है जिसमें एक टीम है CSK, यानि की चैननाई सुपर किंग्स दोस्तों, पिछले साल, चैननाई सुपर किंग्स की कप्तानी आर्थुराज गायकवाड ने करी थी जिनकी कप्तानी में चैननाई सुपर किंग्स प्लेओफ में भी जगह नहीं बन पाई थी इसी को मदेंजर रखते हुए दोस्तों, CSK के पूर्व कप्तान MS धोनी ने CSK का नया कप्तान ढूण लिया है जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सूर्या कुमार यादव की दोस्तों सूर्या कुमार यादव, IPL में मुंबई इंडियन्स की तरफ से खेलते हैं और इसके अलावा दोस्तों, सूर्या कुमार यादव का कप्तान के तौर पर भी इनका प्रदर्शन बेहद ही शांदार रहा है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट्स की मानें, तो सूर्या कुमार यादव आगामी सत्र से पहले रुथुराज गायकवार की जगहे नई कप्तान बन सकते हैं। अगर दोस्तों, ऐसा होता है, तो सूर्या कुमार यादव अकेले दम पर ही जीता देगा। चैननाई टीम को आईपियल दो हजार पचीज का खहताब।